दोस्तों नमस्कार, मैं Mukesh Joshi, Indian Institute of Excellence से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल के अंदर। आ, दोस्तों आज जो सब्जेक्ट अभी मैं लेके आया हूं, जो अभी की रिक्वायरमेंट है, और वो है एलआईसी के IPO के बारे में। एलआईसी का IPO आजकल बहुत लाइमलाइट में है। एलआईसी को बगैर चार्ज दिए बहुत लंबी चौड़ी एडवर्टाइजमेंट एलआईसी की हो रही है। एलआईसी का नाम आज हर पेपरों के अंदर में छप रहा है, इसी बात को लेके कि एलआईसी का भविष्य क्या होगा। तो उसके बारे में आज डिटेल में चर्चा करेंगे दोस्तों, फैक्ट एंड फिगर्स के साथ में चर्चा करेंगे, कोई बहकी बहकी बातें नहीं करेंगे। मेरे पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि पॉलिटिकल ड्रिवन बातें नहीं करेंगे हम लोग, इकोनॉमिकली ड्रिवन बातें हम लोग यहाँ पर करेंगे। आज एलआईसी का सच आपके सामने रखूंगा, IPO जो आने वाला है उसके बारे में कुछ चर्चा करेंगे। तो दोस्तों बने रहिएगा, अच्छा लगे तो इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा, अपने दोस्तों तक जरूर पहुंचाइएगा, सच लोगों तक पहुंचाना चाहिए ऐसा मुझे लग रहा है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का टॉपिक कि IPO क्या LIC IPO में आ रहा है और IPO का मतलब क्या। दोस्तों कल मेरी वर्कशॉप थी सूरत में, और जब मैंने इस विषय के ऊपर मैं बोलना शुरू किया तो कुछ हमारे दोस्तों ने हाथ उठाया और मुझे पूछा कि सर हमें तो IPO का मतलब भी नहीं पता है। इसका मतलब यह है कि दोस्तों आजकल क्या है, सभी लोग इस भीड़ के अंदर में लगे हुए हैं कि एलआईसी की बुराई करो, एलआईसी की बुरी बातें करो, सनसनीखेज कुछ ना कुछ समाचार दो। बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स के ऊपर मैं देख रहा हूं कि एलआईसी की बुराई जोरों शोरों से हो रही है, और इस, ये इसलिए क्योंकि एलआईसी का थोड़ा कुछ सुनने को आता है और ये लोग चैनल के ऊपर में सब्जेक्ट लेके आ जाते हैं। मेरा ये मानना है कि ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि 33 करोड़ पॉलिसी होल्डर है, 33 करोड़ पॉलिसी होल्डर है। जो वर्ल्ड की किसी इंश्योरेंस कंपनी के पास इतना बड़ा मात्रा के अंदर में लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी बिकी नहीं गई है। तो उनको मालूम है कि जिसके पैसे लगे हैं, भले उसके दस हजार ही सही, बीस हजार ही सही, लेकिन जिसके पैसे लगे हैं, क्योंकि जिसके दस हजार है उसके लिए तो वो लाखों करोड़ों रुपए के समान है उसके लिए। तो वो आदमी मेरे चैनल को देखेगा, मेरे वीडियो को देखेगा और इसकी वजह से लोग, मुझे लग रहा है कि बहुत सारे इस टॉपिक के ऊपर में बहुत सारे न्यूसेंस और नॉनसेंस चीज़ें फैल रही है। चलिए IPO की बात करते हैं। बहुतों को ये भी नहीं मालूम है कि IPO का फुल फॉर्म क्या होता है। तो IPO का मतलब होता है इनिशियल पब्लिक ऑफर। कोई भी कंपनी होती है तो कोई भी कंपनी को जब ग्रोथ करना होता है, समझ लीजिए अगर मेरी कंपनी है और 500 करोड़ की मेरी कंपनी है, अच्छी चल रही है, अच्छी प्रॉफिट कर रही है, पिछले 10 साल से समझो चल रही है और अच्छी प्रॉफिट कर रही है, तो मैंने क्या करना चाहिए, मुझे और दो बड़ी फैक्ट्री मेरे को डालनी है। एक फैक्ट्री चल रही है मेरी 500 करोड़ के वर्थ की, लेकिन मुझे दो फैक्ट्री और 500 करोड़ के वर्थ की अगर मुझे बनानी है तो मेरे पास दो ऑप्शन है। Option number one, I should take loan from bank, 1000 crore का लोन ले लूं और दो फैक्ट्री डाल दूं। लेकिन लोग ये क्यों नहीं करते? क्योंकि इसमें जोखिम है। उनको मालूम है कि 1000 करोड़ जो है वो मेरे सर के ऊपर में बोझा रहेगा and I am responsible for that. कुछ भी आगे पीछे हो गया तो कुछ प्रॉब्लम हो सकता है, बर्डन हो सकता है, मुझे टेंशन नहीं लेना है, मुझे ईएमआई नहीं पे करना है, मुझे इंटरेस्ट पे नहीं करना है। तो मेरे पास में दूसरा ऑप्शन होता है कि मैं मेरी कंपनी को शेयर मार्केट के अंदर में लेके आऊं, और शेयर मार्केट में लेके आने का सबसे पहला जो जरिया है वो IPO के माध्यम से, that is initial public offer. तो इनिशियल मैं पब्लिक के अंदर में जाऊंगा और मेरे बैलेंस शीट के साथ जाऊंगा। ऑफ कोर्स सेबी के रूल्स रेगुलेशन सब फॉलो करने पड़ेंगे। वो सब होने के बाद में मैं एक प्राइस डिसाइड करूंगा। एक होता है कि शेयर प्राइस, समझो 10 रुपया का शेयर है, लेकिन उसके बाद मेरी गुडविल है, मेरा प्रॉफिट कितना है, किस हिसाब से, बैलेंस शीट कितना स्ट्रांग है, मेरी कंपनी कितनी स्ट्रांग है, मेरा प्रोडक्ट कितना स्ट्रांग है, उसके हिसाब से मैं प्रीमियम उसके ऊपर लूंगा। तो ये ऑफर कौन निकालता है? तो जो कंपनी अच्छा काम कर लेती है, जिसको मालूम है कि मेरे पास एक्सपांशन के और बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल है और मैं मेरे बिजनेस को और मेरे प्रोडक्ट को और एक्सपांड कर सकता हूं, वो लोग IPO के माध्यम से पब्लिक तक पहुंचते हैं और पब्लिक के पैसे लेते हैं, उनको शेयर सर्टिफिकेट दिए जाते हैं। अब ये जो है, कौन सी कंपनी IPO निकाल सकती है? मेरा पहला क्वेश्चन ये है दोस्तों आपको, जो कंपनी की स्ट्रेंथ हो, उसको मालूम है कि मेरा माल बिकेगा, उसको मालूम है कि मेरे शेयर्स जो है वो बिकेंगे, वही कंपनी IPO लेके आ सकती है। तो LIC अगर IPO लेके आएगी आज उसका मालिक कौन है? सरकार है, गवर्नमेंट है, जो भी गवर्नमेंट है तो वो गवर्नमेंट उसका मालिक है। अगर ये IPO लेके आ रहा है तो आपने न्यूज़ भी देखी होगी और बहुत लोगों ने शेयर मार्केट के अंदर में इस न्यूज़ को हॉट न्यूज़ गिना है कि अगर LIC शेयर मार्केट में अगर उतरी तो रिलायंस, टीसीएस ये दो कंपनियों के ऊपर life insurance corporation of India रहेगी, ये माना जाता है और ये सच्चाई है और ये हकीकत है।
एलआईसी यानी life insurance corporation of India, ये कंपनी देश की सबसे बड़ी कंपनी बनने जा रही है। माना जा रहा है कि एलआईसी लिस्ट होने के बाद मार्केट कैपिटल के मामले में रिलायंस इंडस्ट्री जैसे दिग्गज कंपनी को भी पीछे छोड़ सकती है। अपने बजट भाषण में निर्मला सीतारमण ने एलआईसी का IPO लाने की बात कही थी। सूत्रों के मुताबिक अगले कारोबारी साल की दूसरी छमाही के बाद एलआईसी का IPO आ सकता है। सरकार की इस पहल से निवेशकों पर कोई असर नहीं पड़ेगा, यानी जिसने भी एलआईसी की पॉलिसी ले रखी है उन्हें किसी तरह से घबराने की जरूरत नहीं है। यही नहीं, एलआईसी के IPO में निवेश करना भी एक बेहतर और सुरक्षित विकल्प होगा। भारतीय जीवन बीमा निगम यानी एलआईसी देश की सबसे बड़ी बीमा कंपनी है। उन्नीस सौ छप्पन में बनी एलआईसी की कुल संपत्ति इस वक्त करीब 36 लाख करोड़ रुपए की है। एलआईसी अभी तक पूरी तरह से सरकारी कंपनी है और सरकार की 100 फीसदी हिस्सेदारी है। अब 100 फीसदी हिस्सेदारी में सरकार एक हिस्सा बेचने के लिए शेयर मार्केट में IPO लाएगी। इस IPO के जरिए मोदी सरकार का बहत्तर हजार करोड़ रुपए जुटाने का प्लान है। इससे सरकार अपने विनिवेश के लक्ष्य और वित्तीय घाटे को कम करने के लक्ष्य को पूरा कर सकेगी।
Listing of companies on companies' stock exchange, uh, stock exchanges brings discipline, and it disciplines the company and provides access to financial markets and unlocks its value. It also gives opportunity for retail investors to participate in the wealth so created. The government now proposed to sell a part of its holding in the LIC by way of initial public offer. Initial public offer.
LIC का IPO दशक का सबसे बड़ा IPO हो सकता है। ये भारतीय बाजारों के सऊदी अरामको को लिस्टिंग करने जैसा होगा। इतना ही नहीं, शेयर बाजार में लिस्टेड होने के बाद एलआईसी मार्केट कैप के हिसाब से देश की बड़ी कंपनी बन सकती है। एलआईसी का मार्केट कैपिटल 8 से 10 लाख करोड़ रुपए तक का हो सकता है। एलआईसी की संपत्ति का 10 फीसदी हिस्सेदारी के बराबर के IPO को भी बाजार के लिए संभालना मुश्किल होगा। सरकार इसका विनिवेश कई चरणों में कर सकती है। ये दशक का सबसे बड़ा IPO होगा। सऊदी अरामको को पिछले साल दिसंबर में सऊदी स्टॉक एक्सचेंज पर लिस्टेड कराया गया था। कंपनी का वर्तमान मूल्य एक सौ सत्रह दशमलव आठ दो अरब डॉलर है।
भारतीय शेयर बाज़ार में एलआईसी सालाना औसतन 55 से पैंसठ हज़ार करोड़ रुपए निवेश करती है। वित्त वर्ष 2018-19 में एलआईसी ने बाज़ार में अड़सठ हज़ार छह सौ इक्कीस लाख करोड़ रुपए का निवेश किया था। एलआईसी ने शेयरों में निवेश से तेईस हज़ार छह सौ इक्कीस करोड़ रुपए का मुनाफा कमाया। वित्त वर्ष 2018-19 में एलआईसी की कुल निवेश अट्ठाईस लाख चौहत्तर हज़ार करोड़ रुपए थी। इसके साथ ही एलआईसी की कुल संपत्ति बढ़कर इकतीस लाख ग्यारह हज़ार करोड़ रुपए पहुँच गई थी। इस अवधि में प्रीमियम से आयकर बढ़कर तीन लाख सैंतीस हज़ार करोड़ रुपए जा पहुँचा। एलआईसी की कुल कमाई पाँच लाख साठ हज़ार करोड़ रुपए के करीब रही। तमाम बाज़ार के जानकार मानते हैं कि अगर एलआईसी का IPO आता है तो यह मार्केट कैप के हिसाब से भारत की सबसे बड़ी कंपनी बन सकती है। मौजूदा समय में मार्केट कैप के हिसाब से रिलायंस इंडस्ट्रीज सबसे बड़ी कंपनी है।
तो IPO के माध्यम से कुछ पैसे गवर्नमेंट जनरेट करना चाहती है और गवर्नमेंट अपना शेयर में से कुछ पोर्शन बेचना चाहती है। एलआईसी बिक नहीं रही है, लोगों को लग रहा है कि एलआईसी बिक गई, एयर इंडिया बिक रही है, एयर इंडिया लॉस कर रही है और एयर इंडिया को खरीदने वाला कोई नहीं है। और एयर इंडिया में और एलआईसी में जमीन आसमान का फर्क है। आज अगर एलआईसी लॉस मेकिंग होती तो उसको बेचना पड़ता, लेकिन अच्छा परफॉर्म करने वाली कंपनी होती है। दो कंपनियाँ हैं, एक है loss making company, loss making company बिक जाती है और अच्छा परफॉर्म करने वाली कंपनी जो है वो IPO लेके आती है। तो एलआईसी का अगर IPO आ रहा है तो उसको पॉजिटिवली दोस्तों लेना है कि ये हमारी कंपनी की स्ट्रेंथ अच्छी है, इसके लिए वो शेयर मार्केट के अंदर में जा रही है। मैं उस विवाद को यहाँ छेड़ना नहीं चाहता कि ये सही है या गलत है, मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ अगर ऐसा हुआ तो उससे किसी भी पॉलिसी होल्डर को कोई नुकसान होने की कोई भी संभावना है मुझे दिख नहीं रही है, दूर दूर तक मुझे दिख नहीं रही है, राइट। होना चाहिए नहीं होना चाहिए वो अलग सब्जेक्ट है, उस सब्जेक्ट के ऊपर मैं अगर बात करना है फिर कभी अपन आराम से बात करेंगे, लेकिन फिलहाल तो मैं इतना कहूँगा कि अगर IPO में जा रही है कंपनी तो कंपनी की स्ट्रेंथ अच्छी है। देखिए कुछ महीनों पहले आईआरसीटीसी मतलब इंडियन रेलवे, इसका शेयर्स निकला। अब ऐसे देखने हो जाओ तो आईआरसीटीसी ये गवर्नमेंट होल्डिंग है, लेकिन गवर्नमेंट ने कुछ पोर्शन, कुछ शेयर्स उसने IPO के माध्यम से लोगों तक पहुंचाए। 600 रुपए में शेयर्स खुले थे 4 महीने पहले, लेकिन आज उसका जो रेट है that is around 1200-1400 के आसपास उसका रेट चल रहा है।
और देखिए क्या हो रहा है कि तेजस एक्सप्रेस अभी शुरू किया तो ये IPO के माध्यम से आए हुए पैसों से गवर्नमेंट ने तेजस एक्सप्रेस शुरू किया और सक्सेसफुल अभी चल रहा है, कुछ ही दिन हुए हैं लेकिन सक्सेसफुली ये ट्रेन रन हो रही है। तो गवर्नमेंट ने और इस तरह की 500 नेटवर्क ओपन करने का सोचा हुआ है, मतलब मोर देन 500 सेक्टर्स के ऊपर में इस तरह की ट्रेन्स लगाई जाएगी। तो कहां कोई अच्छी संभावनाएं है प्रोग्रेस होने के और चांसेस है, तब जाके वो कंपनी IPO के माध्यम से पब्लिक को ऑफर करती है। देखिए IPO होने से क्या फायदा हो सकता है, प्लस पॉइंट ये हो सकता है कि IPO के माध्यम से किसी भी कंपनी की ट्रांसपेरेंसी और अच्छी होती है। ऑलरेडी ट्रांसपेरेंसी एलआईसी की अच्छी है, लेकिन उसमें और अच्छी ट्रांसपेरेंसी के साथ में कंपनी को परफॉर्म करना पड़ेगा। रिजल्ट रेगुलर उसको डिक्लेयर करने हैं, उसको शेयर होल्डर्स मीटिंग लेनी है और उसमें उसको जवाब देना है शेयर होल्डर्स को। तो मेरे हिसाब से इसको हम पॉजिटिवली ले सकते हैं। आगे जाके हो ना हो अलग सब्जेक्ट है, करना चाहिए नहीं करना चाहिए। देखिए इस विषय को हम अपना राय दे सकते हैं, we are not a decision taker. तो जो डिसीजन टेकर है सोच समझ के जो भी डिसीजन लेते होंगे वो जरूर लेंगे, लेकिन वो अपने फेवर में रहेगा। तो दोस्तों अगर LIC शेयर मार्केट में आती है तो काफ़ी शेयर मार्केट के अंदर में गर्माहट आई है, काफ़ी चहल पहल हुई है और आज से लोग बोलना शुरू कर दिए हैं कि यस हमें LIC अगर शेयर मार्केट में हमें LIC के शेयर परचेस करने हैं करके। लेकिन यहाँ पे सवाल ये उठता है कि जो ऑलरेडी जो पॉलिसी होल्डर है तो उनके पैसे कितने सेफ है, उनके बोनस कितना सेफ है। तो इस विषय में मैं अगले वीडियो के अंदर में मैं आपको बताऊंगा कि पॉलिसी होल्डर का सॉवरिन गारंटी है उसके बारे में क्या है और गवर्नमेंट का उसमें क्या रोल रहेगा, उसके बारे में अगली वीडियो आप जरूर वॉच कीजिए। तो just wait and watch for my next video. Thank you so much दोस्तों। अच्छा लगे इस वीडियो को शेयर कीजिए, सच्चाई है जो मैंने आप लोगों के बीच में बयां की है तो लोगों तक पहुंचाइए। तो ये था IPO का, LIC का सच। धन्यवाद।